नमस्कार गांधी वादी चरण हम शुरू करेंगे गांधी वादी चरण अभी तक आपने क्रांतिकारी आंदोलन का जो पहला चरण है ये हमने अभी जिस्ट कंप्लीट किया है तो अब हम गांधी वादी चरण गांधी जी के बारे में हम सभी चीजे हम पढ़ने वाले हैं ब 1917 का वो, 1915 में गांधी जी भारत आ चुके हैं ये आप सब जानते हैं, अब चमपारन सत्यागरा क्या था ये समझने का प्रयास कीजी, देखिए भारत में नील की खेती करना अनिवार कई कई जगा पर कर ही दिया था अंग्रेजों ने ये आप सब जानते हैं, ऐसे ही चमपार जो जमीन था, एक भीगह में बीस कठा जमीन होता है, ठीक है, तो तीन कठे जमीन पर ये नील की खेती करना अनिवार था, मतलब जितना भी खेत किसान के पास है, उसका तीन बटा बीसवा हिस्से पर उसको ये खेती करना अनिवार था नील की खेती, तो ये था तनी तीन बागान के जो मालिक थे पैसे दे रहे थे ठीक है क्योंकि बागान के मालिक भी अंहगरे nh annoc 아 व्यदेशसे करने के दृष्टी तो उसके लिए तो मजबूरन बस किसान कर रहे थे खुशी से नहीं करते थे भले उनको इसे पैसे मिल रहे थे लेकिन खुशी से इसले नहीं करते थे क्योंकि जिस जमीन पर जिस हिस्से पर ये खेती कर रहे थे ना उस हिस्से की जो उपजावपन है वो खतम हो जा रहा था इसके लावा इस खेती के लिए बाकी अन्य फसलों की पेक्षा बहुत ज़्यादा पाई लगता था तो इसलिए खुश नहीं थे ये खेती करके लेकिन जैसे तैसे चल रहा था कोई दिक्कत नहीं समस्या आना शुरू ही 1915 से 1915 में जर्मनी के अंदर एक आर्टिफीशियल ज नील का यूज करके कपड़ों को कलरफुल किया जाता था क्योंकि आज कितने सारे कलर है उस समय खोज नहीं होई थी तो नील के माध्यम से कलर किया जाते है कपड़ों को लेकिन ये आर्टिफीशल जो डाई की खोज हो गई जर्मनी में 1915 में इसके कारण क्या हुआ और ये सस्ता था ये नील की पेक्षा सस्ता पड़ता था तो नील की डिमांड कम होना शुरू हो गई नील की डिमांड कम होना शुरू हो गई तो जो बागान मालिक थे उनका भी घाटा हो रहा था तो वो भी किसानों को चूज रही थे समय लिजिए खेती तो करवा रहे थे लेकि पृष्वाइन की भी थी भागान मालिकों की भी थी किसान तो प्षारा मजबूर था भागान मालिक अपना जो नुकसान है वो किसान के जरेए वे चूस लेथे the तो यहां दोनों के दिमाग में ये था कि किसी तरीके से इससे पीछा छुड़ाया जाया इस नील की खेती से लेकिन नील की खेती से पीछा बागान मालिक इसलिए ने छुड़ाना चाह रहे थे क्योंकि उनका नुकसान हो रहा था वो सोच रहे थे कि नील की खेती जो किसान है वो खुद छोड़े और उसका जो नुकसान है भरपाई वो भरे ताकि इनका घाटा ना हो क्योंकि मशीनियां लगा रखी थी इतना अतना फैक्टियां लगा रखी थी इसी कारण से अब किसी भी किसान को अगर नील की खेती से छुटकारा पाना था तो उस बागान मालिक को बहुत सारा पैसा देना था तो यही बागान मालिक चाह रहे थे कि किसान एक एक करके अपना नील की खेती ना करें लेकिन उसके बदले टेक्स के रूप में या हर जाने के रूप में धेर सारा पैसा इनको मिले ताकि इनका जो नुकसान है बागार मालिकों का ये भरपाई हो जाए इस तरीके से शोशन हो रहा था और उस समय 1916 में मुलाकात होती है राज कुमार शुक्ल की गांदी जी से ये इनकी मुलाकात होती है गांगरेस का अधिवेशन जो लखनवड आधिवेशन होता है 1916 में जहां पर कांगरेस और मुसल्म लीग पार्टी का भी समझोता होता है जिसे लखनवु पैक्ट के नाम से जाना है आता है इसी अधिवेशन में गांधी जी भी आये हुए थे और राज कुमाल शुक्ल ये अपनी प्रॉबलम चंपारन के किसानों की प्रॉबलम गांधी जी को बताते हैं तो गांधी जी उन्हें आशवाशन देते हैं कि ठीक है हम वहाँ पर जरूर आएंगे तो गांधी जी ने जो वादा किया था वो वादा पूरा किया गांधी जी चंपारन आ गए 10 अप्रेल 1917 इस्वी में और किस के साथ है अपने टीम के साथ है जिसमें मुख्य तोर पर राजेंदर परशाद, जेबी क्रिपलानी, ब्रज किशोर, ठीक है मजरहल हक और अनुराग नारायन सिनहा ये सब इनके साथ एक टीम के साथ आए राजेंदर परशाद वही हैं जो भारत के पहले राश्टर पती थे तो 16 अपरेल 1917 को गिरिफतार कर लिया आता है भारत यहां आके चमपारण में ये लोगों की प्रॉबलम को समझते हैं तो हर जगा जाकर उनकी प्रॉबलम को सबको समझते हैं सत्याग्रह करने का प्लान बनाते हैं लेकिन यहाँ पर इनको गिरफतार कर लिया आयता है गांधी जी को 16 अप्रेल 19 सत्रा को लेकिन 18 अप्रेल जो मोतिहारी जो पोड़ था वहाँ पेश किया जाता है और उस दलील के बाद ना इनको छोड़ दिया जाता है और फिर यह सत्यागरे के माध्यम से विवश कर देते ह अंग्रेजों को सरकार को और सरकार आखिर में एक आयोग का गठन करती है इस आयोग में गांधी जी भी सदस से बनाए जाते हैं इस आयोग की रिपोर्ट के हिसाब से यह माना गया कि भईये यह तीन कठिया पद्दतिय सही नहीं है किसानों का वास्तों में शोशन हो रहा ह सरकार ने माना तो इस रिपोर्ट के हिसाब से आयोग की रिपोर्ट के अधार पर 4 मार्च 1918 में जो वहां का प्रांतिय असेंबली थी प्रांतिय जो विधान सभा था तो वहां पे कानून पास किया गया और तीन कठिया पदिती को समप्त कर दिया गया तो इस परकार से गांधी जी की जीत हो जाती है और गांधी जी के द्वारा भारत में किया जाने वाला पहला सत्याग रहता जो सफल होता है तो गांधी जी हीरो के रूप में उभरते हैं हीरो बन जाते हैं एक ऐसा लगता है कि कंधेरे में किसी ने एक खिड़की खोल दी हो ऐसा ऐसास होता है तो गांधी जी को यहां पर महात्मा कहा गया है किसके द्वारा रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा नोवेल प्राइज विजेता रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा गांधी जी को महात्मा कहा गया है तो महात्मा क्युपादी रविंद्रनाथ टैगोर में दी हुई है तो इतनी बाते आप चंपारण जो सत्यागरा है उसके बार में याद रख लिए इसके बाद खेड़ा सत्यागरा है और एहमदाबाद जो मील मामला है वो मैं आपको बताऊंगा अच्छे से तो ये लगातार तीन हैट्रिक के बाद गांधी जी लगभग लग वीडियो है नेक्ष्ट मैं आपके लिए बना पाऊंग ठीक है ठीक है मुलगात करते हैं के लिए एपिसोड नमस्क्राव